आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन हमसे कहा गया है कि हमारे पास एक Moving coil galvanometer है, उसके पास 200 टर्न्स है और रेजिस्टेंस 100 ओम था। अनदर galvanometer है बी, जिसके पास 100 टर्न्स है और रेजिस्टेंस उसका 40 ओम था। ठीक है, सारी अदर क्वांटिटी सेम है बोथ केसेस में, तो हमसे करंट सेंसिटिविटी पूछी गई है, करंट सेंसिटिविटी ऑफ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं हमें रिलेशन बताना है करंट सेंसिटिविटी ऑफ बी और ए के बारे में। तो आप जानते हैं जो करंट सेंसिटिविटी होती है वो होती है हमारी डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट। ठीक है, करंट सेंसिटिविटी की डेफिनेशन होती है कि डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट, ये होता है हमारे पास करंट सेंसिटिविटी होता है। ठीक है, तो current sensitivity deflection per unit current हो जाता था हमारे पास C phi equals to B I N A होता था। ठीक है, यानी हम टॉर्क जब बैलेंस करते थे तो C into phi equals to B I N A हो जाता था, यानी करंट सेंसिटिविटी फाई अपॉन में आई इक्वल्स टू हो रहा था हमारे पास B into N into area A upon में टॉर्शियल कांस्टेंट सी हो रहा था। तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड बी से कांस्टेंट है, एरिया कांस्टेंट है galvanometer का और टॉर्शियल कांस्टेंट सी भी कांस्टेंट है। तो जो हमारी करंट सेंसिटिविटी होगी, ठीक है, वो directly proportional to number of turns पे हो रही है। Current sensitivity number of turns पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जा रही है। तो हम मान लेते हैं करंट सेंसिटिविटी ए की थी, उसको ए से रिप्रेजेंट कर देते हैं। ठीक है, वो हो जाती है हमारे पास के टाइम्स ऑफ एन, और करंट सेंसिटिविटी बी की हो जाती है हमारे पास, ये इसको एन वन लिख लेते हैं, और बी की हो जाती है के टाइम्स ऑफ एन टू हो जाता। तो अगर हम जब ए बाई बी करते हैं तो हमारे पास क्या चल रहा था, ए बाई बी कर रहे होते हैं तो हमारे पास एन वन अपॉन में एन टू चल रहा होता। ठीक है, ए यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है current sensitivity of galvanometer A, और बी यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है current sensitivity of galvanometer B. ठीक है, एन वन था हमारे पास कितना था, 200 टर्न्स था, और एन टू था हमारे पास 100 टर्न्स, यानी 200 अपॉन में 100 चल रहा होता। ठीक है, 200 अपॉन में 100 चल रहा होता, यानी ए की वैल्यू हमारे पास 2 टाइम्स ऑफ बी आ रही थी, यानी जो करंट सेंसिटिविटी ऑफ ए है वो 2 टाइम्स ऑफ बी आ रहा है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा कौन सा ऑप्शन बन रहा है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी वाला बन रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास ऑप्शन बी है। ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।